हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? तो हमेशा वाले वीडियो से हटकर आज का मैं ये वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ और मैं तैयारी करने जा रही हूँ बेसन के लड्डू बनाने की, क्योंकि रक्षाबंधन आने वाला है और रक्षाबंधन पर घर पर बनी मिठाई खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो जो मिठाई लंबे समय तक ख़राब नहीं होगी वो मिठाई मैं पहले ही बना करके रख दूँगी। तो इसमें बेसन के लड्डू मेरी लिस्ट में सबसे पहले आते हैं, क्योंकि बेसन के लड्डू मेरी पूरी फैमिली को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पर कढ़ाई के अंदर लगभग मैंने 800 ग्राम घी गरम कर लिया है, क्योंकि मैं बनाने जा रही हूँ ढेर सारे बेसन के लड्डू, क्योंकि जब तक रक्षाबंधन आएगा तो आप यकीन नहीं करेंगे इसमें से आधे से ज़्यादा लड्डू तो ख़त्म ही हो जाएँगे। तो मैं एक साथ ही खूब सारे लड्डू बना करके रख दूँगी। तो जब तक घी गर्म होगा हम बेसन भी छान करके तैयार कर लेंगे। और बेसन के लड्डू बनाने के लिए हमेशा मोटी वाली बेसन का ही इस्तेमाल करें, इससे लड्डू बहुत ही बढ़िया दानेदार बनेंगे। तो बेसन मैंने छान लिया है और अब कढ़ाई में जब घी गर्म हो जाएगा तो थोड़ा सा बेसन डाल करके चेक कर लें। यदि घी के अंदर बेसन डालते ही वो फूल रहा है तब सारा बेसन एक साथ ही डाल दें और अब लो टू मीडियम फ्लेम रखते हुए बेसन को हमें बढ़िया से रोस्ट करना है। जब हम अच्छे गर्म घी में बेसन को डालकर फिर उसे भूनते हैं तो वो अच्छा फूल भी जाता है और दूसरा उसे आगे रोस्ट होने में समय कम लगता है। तो यहाँ पर बस मिक्स करते जाना है और इसे लगातार चलाते रहना है ताकि बेसन बढ़िया से रोस्ट हो जाए। बेसन के लड्डू बनाने के लिए मैंने 800 ग्राम घी में 1 किलो बेसन का इस्तेमाल किया है और यदि आप कम मात्रा में ये लड्डू बनाना चाहते हैं तो उसी के अकॉर्डिंग सारे माप ले लें। अब देखिए बेसन को रोस्ट करते हुए लगभग मुझे 20 से 25 मिनट का समय हो गया है और अब बेसन लगभग 60% तक रोस्ट हो चुका है। कैसे पता करें? तो ऐसे कढ़ाई में आप बेसन को टैप करेंगे तो देखिए कैसे इसमें से घी सेपरेट होने लगा है। तो बस अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी और अब बेसन को मैं तब तक कढ़ाई के अंदर ही लगातार चलाती रहूँगी जब तक कि बेसन थोड़ा ठंडा ना हो जाए, क्योंकि कढ़ाई अभी गर्म है और इसी बर्तन के अंदर ही मैं चीनी वगैरह सब कुछ मिलाने वाली हूँ। अब बेसन को लगभग 60 टू 70 परसेंट फ्लेम पर पकाने के बाद कढ़ाई के अंदर भी मैंने तब तक इसे चलाया है जब तक ये पूरा अच्छे से रोस्ट ना हो जाए। तब तक जो बेसन है वो भी थोड़ा ठंडा हो जाएगा, क्योंकि बेसन घी के अंदर मिक्स होकर इतना गर्म हो जाता है कि गैस पर से उतारने के बाद भी वो कई देर पकता रहता है। और अब लड्डू में फ्लेवर लाने के लिए मैं डाल रही हूँ इलायची। तो नॉर्मली हम मिठाई बनाते हैं तो उसमें छोटी वाली हरी इलायची आती है ना, वो डालते हैं, लेकिन इन लड्डुओं में आप ये जो बड़ी मोटी काली इलायची आती है ना, उसका इस्तेमाल करें। इससे लड्डू का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है और हलवाई इसी इलायची का इस्तेमाल करते हैं मिठाई बनाने के लिए। तो इलायची को हम मानदस्ते के अंदर थोड़ा सा कूट लेते हैं। मैं यहाँ पर दो बड़ी इलायची का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसके साथ साथ हम इसमें डालेंगे जायफल। तो जायफल को इस तरह से थोड़ा सा ग्रेट करके डाल दें और थोड़ा सा ही जायफल ऐड करना है, ज़्यादा जायफल का इस्तेमाल नहीं करेंगे, लेकिन आप ज़रूर से इस्तेमाल करें, इससे लड्डू का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और बस सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अभी भी मैं इसे लगातार चलाते रह रही हूँ और आप देखेंगे कि जैसे जैसे ये ठंडा हो रहा है, ये थोड़ा लिक्विड फॉर्म में आते जा रहा है। अब उंगली डालकर लड्डू के मिश्रण को चेक कर लेंगे और बहुत ही अच्छे से ये ठंडा हो गया है। तो हमेशा जब मिश्रण पूरा अच्छा ठंडा हो जाए तभी इसमें चीनी, बूरा या तकार आपको जो डालना है वो डालें। तो बेसन के लड्डू बनाने के लिए हमेशा पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल ना करने के बजाय बूरा यानी कि तकार का इस्तेमाल करें तो इससे लड्डू बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और दानेदार लगेंगे। तो यहाँ पर मैंने लगभग 800 ग्राम बूरा डाल दिया है। आपको मीठा कम या ज़्यादा पसंद हो उसके अकॉर्डिंग इसमें बूरा डाल सकते हैं। और इसी के साथ मैंने थोड़ा सा जो नारियल का बुरादा आता है ना, डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर, वो भी ऐड कर दिया है। तो इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा लगता है, लेकिन ये डालना टोटली ऑप्शनल है। और बस सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और अब इनसे छोटे छोटे बेसन के लड्डू बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मेरी बेटी अवनी भी आ गई है मुझे हेल्प कराने के लिए। वो कब से इंतज़ार कर रही थी कि मैं भी मम्मी की हेल्प करूँ इस तरह से लड्डू बनाने में, क्योंकि उसे बेसन के लड्डू खाना भी बहुत पसंद है और इस तरह से लड्डुओं को शेप देना भी बहुत पसंद है। और उसकी वजह से मैं भी इतने सारे लड्डू कुछ ही मिनटों में बना करके हँसते हँसते तैयार कर लेती हूँ, तो मुझे भी बोरिंग नहीं लगता है। तो ये हमारे ढेर सारे बेसन के लड्डू बनकर है तैयार। तो चलिए अब अवनी टेस्ट कर रही है इनको और उसे तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं, तो मैं तो बनाती ही रहती हूँ। तो फ्रेंड्स, आप भी ये बेसन के लड्डू बनाएं और खाएं, कैसे बने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिर से मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।